काले कानून नहीं चलेंगे, पूनम पंडित। ये पोस्टर स्कूल में लगा हुआ है। ये मैंने देखा आपने बहुत सी तस्वीरें भी लगाई है, कुछ पॉलिटिशियंस के भी आपने लगाए हैं जो खास करके कृषि आंदोलन से जुड़े हुए हैं। तो कभी लगता नहीं कोई ऑफिसर्स आ जाएंगे स्कूल के, सरकार के नुमाइंदे आ जाएंगे, शिक्षा विभाग के, कहेंगे जी कानून के तो आप तो सरकार के खिलाफ चल रहे हो।
सर, ये सरकार के खिलाफ नहीं है, ये जनता के पक्ष में है और देश की 99% जनता इस सिस्टम के अपोज में है। यहाँ पे ना आम आदमी के स्वाभिमान पर हमेशा चोट होती है। ये जो तीन कृषि का, काले कानून है, ये भी एक प्रकार से चोट है और इस चोट का जवाब देश की जनता दे भी रही है और इन फ्यूचर जबरदस्त ढंग से देने की भविष्यवाणी हम करते हैं। मानो
बिल्कुल, ये पहली बार होगा शायद स्कूल के संचालक हैं, प्रिंसिपल हैं, वो तीन कृषि कानूनों के बारे में खुल के बोल रहे हैं। टीचर से तस्वीरों में आप देख रहे हैं gurnam सिंह चडूनी का पोस्टर है, योगेंद्र यादव हैं और पूनम पंडित भी हैं। आप सोच रहे होंगे कि ये क्या, ये tikri border है, gazhipur border है या बॉर्डर है या कुछ और है। ये बॉर्डर नहीं है, ये स्कूल है और इसी से कनेक्ट करेंगे। खास बातें हैं स्कूल की, इसलिए मैं स्कूल में आया हूँ। आपने तस्वीरें देख ली होंगी, किसी स्कूल में आपने इससे पहले नहीं देखी होंगी। नीचे ये भी लिखा है, हिंदुस्तान में तीन कृषि काले कानून नहीं चलेंगे। एक बार तस्वीरें फिर दिखा दें, काले कानून नहीं चलेंगे, पूनम पंडित। ये पोस्टर स्कूल में लगा हुआ है। स्कूल की खासियत है, स्कूल की खासियत इसके अलावा एक और भी है, no bag no tuition no tension, यानी कि ना तो स्कूल में जो बच्चा आएगा उसके पास में बैग होगा, ना उसकी ट्यूशन की ज़रूरत है, और जब दो चीज़ें नहीं होंगी तो टेंशन भी नहीं है। और स्कूल चला रहे हैं रमेश रोहिला संकल्प। ये oxford पब्लिक स्कूल है, हांसी का एक जाना माना स्कूल है oxford पब्लिक स्कूल। सालों से स्कूल चलता आ रहा है और इनके एथिक्स हैं, मतलब स्कूलों में एथिक्स की कमी देखी गई थी, लेकिन यहाँ पर जो स्कूल चल रहा है उसकी पूरी डेडिकेशन के साथ स्कूल चल रहा है, एथिक्स के साथ स्कूल चल रहा है। लोग बचते होंगे ऐसी चीज़ें लिखने से, लेकिन उन्हें स्कूल की दीवारों पे बाकायदा पोस्टर्स लगाए हुए हैं। इनसे बात करेंगे। रोहिला जी, मैं पहली बार देखा मैंने स्कूल में तीन कृषि कानूनों का जिक्र है, जिक्र जिक्र नहीं, पोस्टर भी लगे हुए हैं और उनके फोटो भी लगे हुए हैं नेताओं के जो कानून का विरोध कर रहे हैं। स्कूल चल रहा है। स्कूल पहले तो ये बताएं कि ये किस क्लास से किस क्लास तक का स्कूल है?
सर्वेश जी, ये नर्सरी से प्लस टू तक का विद्यालय है, जिसका हमेशा रिजल्ट एक्सीलेंट रहा है, न केवल haryana में, पूरे नेशनल लेवल पे।
नहीं, मैंने आपका स्लोगन भी देखा, no school bag no tuition no tension. ये चीज़ें होती नहीं अक्सर। बुक्स पे बड़ा ध्यान देते हैं, बच्चों के बड़े बड़े बैग होते हैं, लेके जाते हैं, वो तंग हो जाते हैं बच्चे, फिर घर में जाके उनको पढ़ते हैं। लेकिन आपका जो मोटिव आपने दिखाया है आपके पोस्टर्स में कि भाई बैग की ज़रूरत नहीं है, जो पढ़ाई होगी यहीं पर होगी, ना कोई ट्यूशन होगी ना टेंशन होगी।
सर्वेश जी, हमारी जो शिक्षा व्यवस्था है ना, उसमें अमूलचूल परिवर्तन होना चाहिए। बच्चों को जो मोटी मोटी किताबें दी जाती हैं उसमें रेलिवेंट सेगमेंट 15% होता है, वो उन पे थोपा जाता है। न तो वो बच्चा वो 15% सीख पाता है, न ही 85% सीख पाता है। तो इसीलिए हमने एनालिसिस करके ये डिसाइड किया कि विद्यालय बैगलेस होगा, स्ट्रेसलेस होगा और ट्यूशनलेस होगा।
अभी दो बातें तो सर्वेश जी आपको क्लियर होगी कि बैगलेस है तो स्ट्रेसलेस है, लेकिन ट्यूशन लेस कैसे हो सकता है? अगर हम चार पाँच घंटे बच्चों को ठीक से पढ़ाई करवाते हैं और रेलिवेंट सिलेबस टीच करते हैं तो उसके बाद उसको ज़रूरत नहीं है। क्या किया जाता है बच्चों को एक दो बजे के बाद भी ट्यूशन पे भेज दिया जाता है। उनको जैसे भोजन खाने के पश्चात दो घंटे आराम करना चाहिए, उसके बाद खेलना चाहिए। वो ऑल राउंड डेवलपमेंट में ना सिग्निफिकेंट रोल प्ले कर सकता है। लेकिन हम बच्चों को ना एक प्रकार से हाँक रहे हैं कि मान लो आपको ये अध्ययन करना है, यहाँ तक कि एक tenth pass, plus two pass, BA और पोस्ट ग्रेजुएट को ना बेसिक नॉलेज सेकंड लेवल की भी ठीक ढंग से नहीं आती। तो इस खामी को देखते हुए पिछले साल ही हमने इस पे मान लो स्टडी किया और एनालिसिस करके हमने ये डिसाइड किया कि हम पूरे देश को मोटिवेट करेंगे कि बैगलेस और स्ट्रेसलेस विद्यालय कैसे हो सकता है। ये एक क्रांतिकारी परिवर्तन होगा पूरे देश के लिए।
काफ़ी सारे लोग इस वक्त आपको देख रहे होंगे, तो थोड़ी अचीवमेंट बताएं, कैसे कैसे बच्चे यहाँ से कहाँ तक के गए हैं जिनकी कई बार मिसाल दी जाती रही है।
सर यहाँ पे 2004 से जैसे ही विद्यालय शुरू हुआ, यहाँ के बच्चे नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पे सिग्निफिकेंट रोल प्ले कर रहे हैं। जैसे चिराग सचदेवा, साहिल अनेजा, ऐसे मान लो हजारों विद्यार्थी हैं जो नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पे मुख्य भूमिका अदा कर रहे हैं बेसिक नॉलेज गेन करने के बाद, क्योंकि बेसिक नॉलेज बहुत बड़ी चीज़ होती है। अगर हम आज किसी बच्चे से पूछें क्या वह लिखना जानता है, वो इसकी इंग्लिश नहीं जानता, लेकिन वो एमए पास कर चुका है, तो उस एमए की क्या अहमियत है।
मतलब ओवरऑल डेवलपमेंट होती नहीं है जिस पे आपका फोकस है।
हाँ जी,
अभी बच्चों में डेवलपमेंट कैसे हो, सिर्फ और सिर्फ education नहीं, डेवलपमेंट भी ज़रूरी है।
यस, तो इसको आधार बना के हमने ये प्लानिंग बनाई है कि मान लो कुछ दिन बच्चे पढ़ेंगे, उसके बाद हम इनको, चाहे हमारे पास इतने संसाधन ना,
फीस जो है आपकी कोई बहुत ज़्यादा रहती है, मोटी फीस लेते हैं?
फीस स्ट्रक्चर हमारा हिंदुस्तान में सबसे कम है और उत्तम शिक्षा है। और ये मैं दावा करता हूँ, कोई मेरे पास टेबल पे आके बैठ के मान लो बात करे कि आपके बच्चे में हम क्या परिवर्तन कर सकते हैं, we are competent to change excellent way, we will provide here और we provided here in in this institution और माई कॉम्पिटिटिव एग्जाम colleges. हम ये सोचते हैं कि बच्चे को ना पढ़ाई करनी चाहिए, लेकिन जिनकी क्षमता ना उन पेरेंट्स को पे भी करना चाहिए, उन पेरेंट्स को पे भी करना चाहिए, लेकिन जो नहीं कर सकते।
ये बात सही है, शिक्षा जब आप ले रहे हैं तो उसको दक्षिणा तो फिर वो बनती है, गुरु दक्षिणा तो फिर रहनी चाहिए।
सर्वेश जी क्या होता है, थोड़ा सा ना अगर हम इस देश के लोगों के माइंड में भेजे में परिवर्तन करेंगे तभी देश में परिवर्तन हो सकता है। ये जो नेता लोग हैं ना, ये भ्रष्ट नहीं है, हमारे देश के लोग भ्रष्ट हैं, क्योंकि मान लो अगर उनके पास क्षमता है पेमेंट करने की, वो विद्यालय की फीस नहीं पे करते, बाकी सारी गतिविधियां उनकी संचालित होती हैं घर की, तो उनको भी चिंतन करना पड़ेगा। अगर देश की प्रक्रिया को, शैक्षणिक प्रक्रिया को सुधारना है तो पहले ना अपने अंदर परिवर्तन,
अपने आप को सुधारें। ये एक नई चीज़ निकल के आई है, हालांकि महसूस अब आप करेंगे जब इन्होंने बताया कि लोग भ्रष्ट हैं, आम जनता भ्रष्ट है, नेताओं को तो ब्लेम करते हैं, भ्रष्टाचार तो हम शुरू करते हैं।
यस यस। तो ये जो आप सारा स्ट्रक्चर देख रहे हो किसा
अच्छा, ये मैंने देखा आपने बहुत सी तस्वीरें भी लगाई है, चित्र भी हैं, उसमें काफ़ी सारे नेशनल और इंटरनेशनल नेताओं के भी हैं, नेल्सन मंडेला भी हैं, यहाँ पे लाल बहादुर शास्त्री के भी आपने लगाए हैं, तो डिग्निटी हैं काफ़ी बड़ी बड़ी, और कुछ पॉलिटिशियंस के भी आपने लगाए हैं जो खास करके कृषि आंदोलन से जुड़े हुए हैं। तो कभी लगता नहीं कोई ऑफिसर्स आ जाएंगे स्कूल के, सरकार के नुमाइंदे आ जाएंगे, शिक्षा विभाग के, कहेंगे जी कानून के तो आप तो सरकार के खिलाफ चल रहे हो?
सर, ये सरकार के खिलाफ नहीं है, ये जनता के पक्ष में है। और देश की 99% जनता इस सिस्टम के अपोज में है और ये कभी लागू हो भी नहीं सकते। सरकारें आना जाना कोई मैटर नहीं करता। अगर गलत है तो गलत को गलत कहने की आप में हिम्मत नहीं है तो आपको इंसान होने का भी कोई वो नहीं है।
ये बिल्कुल स्कूल चलाने के साथ साथ ना रमेश रोहिला संकल्प जो हैं आम आदमी स्वाभिमान से भी जुड़े हैं, ये ट्रस्ट है इनका और इसके नीचे इनका काम होता है और काफ़ी सारे सामाजिक कार्य भी करते हैं, जागरूकता वाले भी काम करते हैं। टीचर से भी बात कर लेंगे। अ, कैसे?
सर्वेश जी, एक और मैं बताना चाहता हूँ, जैसे हम इन नेताओं के बारे में, जैसे अंबेडकर के बारे में बताते हैं, अटल बिहारी वाजपेयी जी के बारे में बताते हैं, लाल बहादुर शास्त्री के बारे में और नेल्सन मंडेला के बारे में, इनको टीच किया जाना चाहिए। इनसे मान लो अपने बच्चे नॉलेज इंक्रीज करें, ना कि गरीफन। गरीफन पढ़ाने का क्या मतलब है? Irrelevant taught, irrelevant must not be taught, relevant must be taught, irrelevant must not be taught. जो अप्रासंगिक है उसको नहीं पढ़ाया जाना चाहिए। क्यों इन बच्चों पे मान लो बोझ लादा गया है? अगर हम नेल्सन मंडेला के बारे में बताएंगे इसने क्या-क्या स्टेप लिए साउथ अफ्रीका को आज़ाद करवाने में, ये इनके लिए रेलिवेंट है। In future they will assist in GK, ये ना जीके में भी इनको सहयोग करेगा। ऐसे ही मान लो लाल बहादुर शास्त्री के बारे में बताएंगे कि इन्होंने जय जवान जय किसान का नारा दिया, फिर आगे बताएंगे कि अटल बिहारी वाजपेयी ने इसमें ऐड किया जय जवान जय किसान, और फिर इसके आगे बताएंगे तो जय जवान जय किसान जय आम आदमी स्वाभिमान होना चाहिए। यहाँ पे ना आम आदमी के स्वाभिमान पर हमेशा चोट होती है। ये जो तीन कृषि का, काले कानून है, ये भी एक प्रकार से चोट है और इस चोट का जवाब देश की जनता दे भी रही है और इन फ्यूचर जबरदस्त ढंग से देने की भविष्यवाणी हम करते हैं। मान लो
बिल्कुल, ये पहली बार होगा शायद स्कूल के संचालक हैं, प्रिंसिपल हैं, वो तीन कृषि कानूनों के बारे में खुल के बोल रहे हैं। मेरे साथ ट्वेल्थ क्लास की बच्ची भी हैं आभा, तो कैसे पढ़ाई होती है बेटा यहाँ पे स्कूल में?
सर बहुत अच्छा होता है यहाँ पे, मैंने खुद की है, मैं टेंथ में मेरिट ली है मैंने यहाँ से और काफ़ी अच्छी स्टडीज़ होती है। मैं।
गणतंत्र का अपोजिट वर्ड होता है राजतंत्र।
राजतंत्र का मतलब जहां पे सिस्टम पैतृक रहता है और जहां पे इलेक्टेड सिस्टम रहता है, चुना जाता है, वहां पे क्या होता है? गणतंत्र। जैसे राज्याध्यक्ष, राजा के बाद उसका बेटा बेटी या परिवार में से कोई बनेगा। और गणतंत्र जहां पे इलेक्टेड होगा, जैसे हमारे राज्याध्यक्ष होते हैं राष्ट्रपति, हम उनके इलेक्शन में भाग नहीं लेते लेकिन वो चुने जाते हैं।
टीचर से भी बात कर लेते हैं एक बार, किस तरह की पढ़ाई होती है। नमस्कार मैडम, नाम बता दें।
मिस सोनिका सेन।
सोनिका जी, कैसे पढ़ाई होती है? बैग बच्चे क्या घर पे ही रखते हैं?
हाँ जी, अभी आगे से ऐसा ही होगा, bag less, stress less, without bag के नॉलेज देंगे।
स्कूल आपका हिंदी मीडियम है, इंग्लिश मीडियम है?
English medium.
ये हमारे विद्यालय की student रही है दसवीं में। अब मान लो यहीं से मान लो इसने ग्रेजुएशन किया है और ये वो कॉम्पिटेंट टीचर है, मान लो जैसे एमए पीएचडी वाला भी इसका मुकाबला नहीं कर सकता, ये सारी क्लासेस को हैंडल कर सकती है इन ऑल सब्जेक्ट्स। ये हमारे विद्यालय की एक प्रकार से मान लो अचीवमेंट है आपके सामने।
नहीं, ये बड़ी अच्छी बात है। अभी देखो, यहीं से पढ़े बच्चे और पढ़ के फिर रोज़गार भी मिला यहीं पर, उसको संभाला भी, तो बड़ा अच्छा लगता है जब वही बच्चा उसी स्कूल को संभालता है जिस स्कूल से वो पढ़ा होता है। और आप अपने कमेंट नीचे ज़रूर लिखें, आप क्या सोचते हैं, अपनी राय भी आप दें। आप देखते रहे Ekmat Post. नमस्कार।